नमस्कार दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के समाप्त होने के तुरंत बाद अफ्रीका के खिलाफ खेले जाने वाले तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के लिए टीम इंडिया के 18 सदस्यीय स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया है। हालांकि बताया जा रहा था कि टीम इंडिया के टी ट्वेंटी स्क्वाड में रोहित शर्मा और विराट कोहली जैसे सीनियर खिलाड़ी की वापसी देखने को मिलेगी, लेकिन BCCI ने टीम इंडिया की टी ट्वेंटी स्क्वाड में सिर्फ और सिर्फ युवा खिलाड़ी को ही खेलने का मौका दिया है। और जबकि रोहित शर्मा और विराट कोहली जैसे सीनियर खिलाड़ी अफ्रीका के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज और दो मैचों की टेस्ट सीरीज को खेलते हुए नजर आएंगे। आपको बता दें कि टीम इंडिया की इस टी ट्वेंटी स्क्वाड में कई सारे ऐसे धुरंधर खिलाड़ी का नाम शामिल है जिन्होंने अपने तूफानी बल्लेबाज और घातक गेंदबाजी के दम पर खूब गदर मचाया है, जिसमें दोस्तों टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 को मद्देनजर रखते हुए BCCI ने टीम इंडिया की टी ट्वेंटी सीरीजों पर ज्यादा ध्यान दे रही है और साथ ही साथ टीम इंडिया के उभरते हुए सितारों पर भी, जो कि लगातार टीम इंडिया के लिए लाजवाब का प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि टीम इंडिया वर्ल्ड कप के फाइनल में हार चुकी है, लेकिन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में चैंपियन बनने के इरादे से टीम इंडिया ने अपनी तैयारियां काफी जोरों से शुरू कर दी है और लगातार BCCI द्वारा टीम इंडिया की टी ट्वेंटी सीरीजों का ऐलान हो रहा है। चलिए तो दोस्तों नजर डालते हैं अफ्रीका के खिलाफ तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के लिए BCCI के ऐलान किए गए टीम इंडिया के 18 सदस्यीय टीम के ऊपर। लेकिन उससे पहले आप भी अगर चाहते हैं कि टीम इंडिया इस सीरीज को भी अपने नाम करे तो हमारी इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको बता दें कि भारत और अफ्रीका के बीच पहला टी ट्वेंटी मैच 10 दिसंबर, दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला 12 दिसंबर, तो वहीं तीसरा और अंतिम टी ट्वेंटी मुकाबला 14 दिसंबर को खेला जाना है। और ये तीनों ही टी ट्वेंटी मुकाबले अफ्रीका के ही मेजबानी में खेले जाएंगे, जहां के पिच पर काफी ज्यादा बाउंस और काफी ज्यादा पेस मिलता है, इसीलिए अफ्रीका के मैदान में जाकर उन्हीं को डोमिनेट करना काफी ज्यादा मुश्किल है। दोस्तों BCCI ने टीम इंडिया के ओपनिंग जोड़ी के लिए तीन तूफानी विस्फोटक ओपनर बल्लेबाज को टीम इंडिया के स्क्वाड में शामिल किया है, जिसमें यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़ और इनके अलावा शुभमन गिल का नाम शामिल है। हालांकि खेले गए ओडीआई मैच में शुभमन गिल अपने बल्लेबाजी से कुछ खास कमाल नहीं किया था, लेकिन शुभमन गिल टीम इंडिया की काफी बेहतरीन बल्लेबाज है और भारतीय टीम को एक तूफानी शुरुआत दिलाने की काबिलियत रखते हैं। और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को मद्देनजर रखते हुए शुभमन गिल को एक बार फिर से टीम इंडिया में खेलने का मौका मिला है। वैसे दोस्तों इनमें से किन दो ओपनर्स बल्लेबाज को बतौर ओपनर्स टीम इंडिया की ओर से ओपनिंग करनी चाहिए, हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं। जबकि दूसरी तरफ यशस्वी जायसवाल भी टीम इंडिया को अपनी तूफानी बल्लेबाज से एक लगातार बेहतरीन शुरुआत दिला रहे हैं। तो वहीं टीम इंडिया के मिडिल ऑर्डर्स बल्लेबाज में गदर मचाने वाले शानदार तूफानी बल्लेबाज को टीम इंडिया के स्क्वाड में शामिल किया गया है, जिसमें तीन अनुभवी बल्लेबाज देखने को मिलेंगे, जिसमें के राहुल, श्रेयस अय्यर और सूर्य कुमार यादव टीम इंडिया की मिडिल ऑर्डर्स बतर बल्लेबाज संभालने की काबिलियत रखते हैं। तो वहीं चार युवा बल्लेबाज को टीम इंडिया के स्क्वाड में शामिल किया गया है, जिसमें तिलक वर्मा, रिंकू सिंह और इनके अलावा दो विस्फोटक विकेट कीपर बल्लेबाज ईशान किशन और जितेश शर्मा का भी नाम इस टीम इंडिया के स्क्वाड में शामिल है। और ये सातों ही सिर्फ तूफानी बल्लेबाज के लिए ही जाने जाते हैं और लगातार टीम इंडिया के लिए अपनी तूफानी बल्लेबाज के दम पर रन भी बरसा रहे हैं। तो वहीं टीम इंडिया के ऑलराउंडर्स में टीम इंडिया के स्टार ऑलराउंडर सर रविंद्र जडेजा और वाशिंगटन सुंदर देखने को मिलेंगे, जो कि बल्लेबाज और गेंदबाजी दोनों में ही लाजवाब का प्रदर्शन करने की काबिलियत रखते हैं। और दोस्तों आपको बता दें कि अफ्रीका के खिलाफ टीम इंडिया की टी ट्वेंटी सीरीज का कमान के राहुल संभालते हुए नजर आएंगे और जबकि सर जडेजा को टीम इंडिया का उपकप्तान बना दिया गया है। टीम इंडिया की गेंदबाजी की बात किया जाए तो स्पिन गेंदबाजी में रवि बिश्नोई और कुलदीप यादव को टीम इंडिया के स्क्वाड में शामिल किया गया है, जो कि काफी बेहतरीन स्पिन गेंदबाज के लिए जाने जाते हैं। चलिए तो दोस्तों बात करते हैं टीम इंडिया के तेज गेंदबाज की। तो चार तेज गेंदबाज को टीम इंडिया के स्क्वाड में शामिल किया गया है, जिसमें अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज, मुकेश कुमार और इनके अलावा दीपक चाहर का नाम टीम इंडिया के स्क्वाड में शामिल है।